गुल मॉनिंग फ्रेंग्स मेरा नाम डॉक्टर शोपित गुपता है मैं कंसार्टेर प्लास्टिक सर्जर्ण हूं न्यू डेली करोलबाग गरिया में आज हम इस वीडियो में आपको हम डिटेल में बताएंगे कि मिनॉक्सिडिल और पी आरपी में क्या फरक है और मिनॉक्सि कर रहे हैं तो हमको मिनॉक्सिडिल की क्या जूरत है मैं आपको इस वीडियो में बताना चाहता हूं कि मिनॉक्सिडिल और पी आरपी और जी एफसी का अलग इफेक्ट है और अलग अलग तरीके से आपके बालों को वह जो है बचाता है सबसे पहले जो मिनॉक्सिडिल है मि vasodilation करना vasodilation का मतलब है कि blood vessels को मोटा करना basically हमारे बालों को grow करने के लिए क्या चाहिए खाना चाहिए अब खाना कैसे आता है हमारे खून से आता है अब खून कैसे आएगा blood vessels से आएगा तो minoxidil का काम है blood vessels को मोटा करना जिससे वहाँ पे ज़्यादा खून आए और ज़्यादा खून आने की वज़ा से ज़्यादा ज़्यादा खाना मिले तो जो भी minoxidil का काम है वो सिर्फ इतना है कि blood vessel को मोटा करना अब PRP का क्या काम है PRP का full form है platelet rich plasma तो platelet rich plasma में हम लोग platelet को जो enhance कर देते हैं एक centrifuge machine होती है जिससे हम अपने blood को जो आपका blood होता है उसमें से platelets निकालके और platelets को हम enhance करते है और platelets को हम inject करते है अब platelets से क्या चीज़ निकलती है जिसको बोलते है PDGF PDGF का मतलब है platelet derived growth factor अब platelet derived growth factor से क्या होता है वो बालो का growth increase करता है वो कोई growth factors है जिससे आपका बालो की growth increase हो जाती है तो minoxidil और PRP बिलकुल side by side चलती है ऐसा नहीं है कि अगर आपने PRP कराई है तो आपको minoxidil नहीं चाहिए और अगर आपने minoxidil कराई है तो आपको PRP नहीं चाहिए तो इसलिए जबी भी PRP होता है तो हम minoxidil भी सब को साथ में हम चलाते है तो इसलिए minoxidil और PRP दोनों साथ साथ चलती है इससे आपके जो है complete hair fall ठीक हो जाए इसके regarding आपको क्यों और information चाहिए तो आप हमारी website के ओपर login कर सकते है और आप हमारी videos के नीचे comment लिख सकते है हम आपको answer करेंगे Thank you very much, thank you for watching